video में स्तनधारी वर्ग अथवा class mammalia पर संपूर्ण जानकारी चित्र सहित आपको समझाएंगे। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए सबसे पहले इसके लक्षणों को समझ लेते हैं। तो पहला लक्षण है शरीर पर रोएं तथा बाल होते हैं और ये या तो पूर्ण शरीर पर होते हैं अथवा केवल विशेष भागों में ही सीमित रहते हैं। मतलब अक्सर पूरे शरीर पर रोएं या बाल पाए जाते हैं आमतौर पर, लेकिन कुछ जो जंतु होते हैं, कुछ जंतुओं में कुछ ही जगहों पर पाए जाते हैं, कुछ विशेष जगहों पर होते हैं, या कह लीजिए कि कहीं-कहीं पर पाए जाते हैं। फिर अगला पॉइंट है त्वचा मोटी एवं जलभेद होती है तथा इसमें स्वेद ग्रंथियां एवं तेल ग्रंथियां पाई जाती हैं। अर्थात इस वर्ग के जो जंतु हैं उन जंतुओं की जो स्किन होती है वो मोटी होती है और त्वचा या स्किन में स्वेद ग्रंथियां या तेल ग्रंथियां पाई जाती हैं। और नेक्स्ट पॉइंट है मोनोट्रीम्स को छोड़कर शेष सभी स्तनधारियों में बाह्य मांसल कण या पिन्ना होता है। यानी सभी स्तनधारियों में बाहरी कान या पिन्ना पाया जाता है, कुछ को छोड़कर, कुछ को छोड़ दीजिए, बाकी सभी में बाहरी कान या पिन्ना पाया जाता है। और कुछ को छोड़कर कहा गया है तो किसको छोड़कर बताया गया है, मोनोट्रीम्स में नहीं पाया जाता है। मतलब अधिकतर सभी जंतुओं में बाह्य मांसल कण होता है, केवल कुछ गिने चुने में नहीं पाया जाता है। फिर अगला पॉइंट है सभी जंतु उच्च तापी या नियत तापी होते हैं। यानी स्तनधारी या mammalia वर्ग के जो जंतु हैं वो गर्म रुधिर वाले होते हैं, वार्म ब्लडेड होते हैं या नियत तापी होते हैं। और नियत तापी का मतलब है कि शरीर का ताप वातावरण के ताप के साथ नहीं बदलता है। कुल मिलाकर इनके शरीर का तापक्रम सदैव एक जैसा बना रहता है, इसलिए क्या कहा गया है, नियत तापी कहा गया है। नेक्स्ट पॉइंट है मादा में शिशुओं का पोषण करने के लिए छाती में स्तन ग्रंथियां होती हैं जिनमें दूध बनता है या मिल्क बनता है। मतलब इस वर्ग के जंतुओं में स्तन ग्रंथियां पाई जाती हैं, मैमरी ग्लैंड्स पाई जाती हैं और ये स्तन ग्रंथियां मादाओं में पाई जाती हैं, मादाओं में, और मादाओं में दूध बनाने का कार्य करती हैं और इसी दूध से शिशुओं का पोषण होता है। और स्तन ग्रंथियां होने तथा उनसे दूध निकलने के कारण ही इन्हें स्तनधारी कहा जाता है, यानी स्तन को धारण करने वाले। फिर नेक्स्ट पॉइंट है खोपड़ी द्विकंदी होती है, कपाल गुहा बड़ी होती है। अर्थात इनमें जो करोटी है वो करोड़ जो स्कूल होता है वो द्विकंदीय होता है। द्विकंदीय का मतलब है डाइकोंडाइलिक, यानी स्कूल डाइकोंडाइलिक होता है, अथवा दो अनुकपाल पाए जाते हैं अथवा दो ऑक्सीपिटल कॉन्डाइल पाए जाते हैं। और कपाल गुहा बताई गई कैसी होती है, तो कपाल गुहा बड़ी होती है, बड़ी सी खोपड़ी पाई जाती है। अगला पॉइंट है, दांत जबड़े की हड्डी में लगे रहते हैं और ये विषमदंती, गर्तदंती और द्विबारदंती प्रकार के होते हैं। मतलब दांत कई प्रकार के होते हैं, विषमदंती, गर्तदंती, द्विबारदंती। अब कुछ पीसने के लिए होते हैं, कुछ चबाने के लिए होते हैं, कुछ कुतरने के लिए होते हैं। इसीलिए स्तनधारियों में विषमदंती दांत कहा गया है, क्योंकि जब कई तरह के दांत होते हैं तो उसे विषमदंती या हेटेरोडॉन्ट कहा जाता है, हेटेरोडॉन्ट विषमदंती को। जबकि जब जबड़ों में, जबड़ों के गर्तों में या सॉकेट में धंसे होते हैं, दांत जबड़ों के गर्त में या सॉकेट में धंसे रहते हैं, तो दांतों को गर्तदंती कहा जाता है या थीकोडांट कहा जाता है। गर्तदंती को थीकोडांट कहते हैं। और जब दांत जीवन में दो बार निकलते हैं तो उसे दुई बार दंती कहा जाता है। फिर अगला पॉइंट है, सभी जंतुओं की गर्दन में सात ग्रीवा कशेरुकाएं पाई जाती हैं। मतलब ग्रीवा में हमेशा सात कशेरुक पाए जाते हैं या सात वर्टिब्री पाई जाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, हृदय चार वेश्मों में बटा होता है, दो अलिंद और दो निलय। हृदय के चारों ओर जो होती है पेरिकार्डियल गुहा पाई जाती है। जैसे फेफड़ों के चारों ओर प्लूरल गुहा थी, वैसे ही हृदय के चारों ओर पेरिकार्डियल गुहा होती है और फेफड़ों के चारों ओर भी प्लूरल गुहा पाई जाती है इनमें, जो स्तनधारी वर्ग के प्राणी होते हैं। यानी जो हार्ट है वो फोर चैम्बर्ड होता है, चार वेश में पाए जाते हैं, दो अलिंद होते हैं और दो निलय होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, नर स्तनधारियों में वृषण उदर गुहा के बाहर शिश्न के आधार पर त्वचा की विशेष थैलीनुमा वृषण कोषों में बंद रहते हैं। जो नर स्तनधारी होते हैं इनमें जो वृषण होते हैं, जो टेस्टिस होती है, वो हमारा जो उदर होता है उसके बाहर शिश्न के आधार पर जो पेनिस है उसके नीचे की तरफ त्वचा की विशेष थैली कौन सी है, तो जो वृषण कोष होते हैं उनमें पाए जाते हैं, वृषण कोषों में स्थित होते हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, नासा पथों व भोजन पथ को अलग करने के लिए एक अस्थिल पर्दा सा होता है। जो नासल पासेस है और जो भोजन का पथ होता है उसको अलग करने के लिए एक अस्थिल पर्दा होता है जिसे द्वितीयक तालु कहा जाता है। द्वितीयक तालु यह प्रीमैक्सिली, मैक्सिली तथा पैलेटाइन अस्थियों से बना होता है। जो द्वितीयक तालु है प्रीमैक्सिली, मैक्सिली और पैलेटाइन अस्थियों का बना है। नेक्स्ट पॉइंट, खोपड़ी के टेम्पोरल भाग में जाइगोमैटिक आर्च होती है। जो खोपड़ी का टेम्पोरल भाग होता है, यदि आप खोपड़ी के भाग नहीं जानते हैं तो मेरे चैनल में मस्तिष्क पर वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। तो खोपड़ी के टेम्पोरल भाग में जाइगोमैटिक आर्च होती है, जो जबड़े की शक्तिशाली पेशियों के जुड़ने के लिए सतह प्रदान करती है। जो जबड़े की पेशियां हैं उसको जुड़ने की सतह प्रदान करती है। नेक्स्ट पॉइंट है, श्रवण कोश की अस्थियां परस्पर मिलकर पेरियोटिक अस्थि बनाती हैं। जो सुनने की अस्थियां होती हैं, जो सुनने का कोष है, जगह है, वहां की जो अस्थियां होती हैं, ओटिक बोन्स होती हैं, ये आपस में मिलकर पेरियोटिक अस्थि बनाती हैं, जिनमें आंतरिक कर्ण स्थित होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, स्तनधारियों के श्रवण भाग में या सुनने वाले भाग में एक जोड़ी फ्लास्क के आकार की अस्थियां पाई जाती हैं। एक जोड़ी फ्लास्क के जैसी अस्थियां होती हैं। इनको टिम्पैनिक बुल्ला, उन अस्थियों को क्या कहा जाता है? टिम्पैनिक बुल्ला कहते हैं। और प्रत्येक टिम्पैनिक बुल्ला में तीन कर्ण अस्थियां होती हैं। ध्यान से समझेंगे, जो स्तनधारी हैं इनके सुनने वाले भाग में या श्रवण भाग में एक जोड़ी फ्लास्क के जैसी अस्थियां या फ्लास्क के जैसी हड्डियां होती हैं और इनको टिम्पैनिक बुल्ला बोला जाता है। और प्रत्येक टिम्पैनिक बुल्ला में तीन कर्ण अस्थियां होती हैं। कौन कौन सी? मैलियस, इनकस और स्टेपीस। यानी जो हमारा कान है, कान में तीन अस्थियां हैं, मैलियस, इनकस और स्टेपीस, जिनमें से स्टेपीस सबसे छोटी हड्डी होती है। हमारे शरीर की जो स्टेप्स है, स्टेपीस है, ये सबसे छोटी हड्डी होती है। और आपको बता दें, मैलियस, इनकस और स्टेपीस ये क्रमशः आर्टिकुलर, क्वाड्रेट या हायोमैंडिबुलर अस्थियों के रूपांतरण से बनती हैं। क्रमशः यानी जो मैलियस है ये आर्टिकुलर के रूपांतरण से बनती है, जो इनकस है ये क्वाड्रेट के रूपांतरण से बनती है, जो स्टेपीस है ये हायोमैंडिबुलर अस्थियों के रूपांतरण से बनती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, कशेरुक आगर्ती तथा इनका सेंट्रम एम्फीप्लेटियन प्रकार का होता है। कशेरुक कैसे होता है? आगर्ती होता है, एसिलस होता है, और इनका जो सेंट्रम होता है वो एम्फीप्लेटियन प्रकार का पाया जाता है। और सेंट्रम के दोनों सिरों पर एपीफाइसिस नामक कार्टिलेज की बनी डिस्क होती है। जो सेंट्रम के दोनों सिरे होते हैं उन दोनों सिरों पर एपीफाइसिस नामक कार्टिलेज की बनी डिस्क पाई जाती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, पाद पंचांगुली पाद या पेंटाडेक्टाइल होते हैं, यानी जो पैर होते हैं, चाहे वो हाथ हो चाहे वो पैर हो, उनमें सब में पांच अंगुलियां पाई जाती है। पंचांगुली पाद इसलिए कहा गया है या पेंटाडेक्टाइल कहा गया है। लेकिन ये अनेक प्रकार से रूपांतरित व विशेषीकृत होती हैं, अलग-अलग प्रकार से रूपांतरित हो जाती हैं, अलग-अलग रूपा, रूप का अंतर उनका हो जाता है, अलग-अलग तरह की होती हैं कह लीजिए, और अलग-अलग विशेष कार्यों को करने के लिए होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, देह गुहा एक लचीली क्षैतिज पर्दे, जो देह गुहा है एक लचीले क्षैतिज पर्दे डायाफ्राम द्वारा वक्ष गुहा और उदर गुहा में बटी होती है, यानी डायाफ्राम ऊपर वक्ष में होता है, इसलिए कहा गया है डायाफ्राम द्वारा वक्ष गुहा, वक्ष गुहा बनती है और उदर गुहा में बटा होता है। तो दो भागों में बटा है, वक्ष गुहा और उदर गुहा में। वक्ष गुहा ऊपर सीने की तरफ और उसके नीचे जो पेट होता है उदर गुहा है। तो वक्ष गुहा में हृदय होता है, फेफड़े होते हैं, यानी जो हमारा डायफ्राम है इसमें दोनों तरफ फेफड़े और बीच में कुछ हृदय होता है। और हृदय के चारों ओर मैंने भी आपको बताया था कि पेरिकार्डियल गुहा होती है, ऐसे ही फेफड़े जो होते हैं उसकी भी चारों ओर प्लूरल गुहा पाई जाती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, मस्तिष्क के सेरिब्रम व सेरिबेलम भाग अधिक विकसित होते हैं। जो मस्तिष्क के दो भाग हैं, सेरिब्रम और सेरिबेलम, ये दोनों भाग अधिक विकसित होते हैं, वेल डेवलप्ड होते हैं। और ऑप्टिक पालियां चार होती हैं, या ऑप्टिक लोब्स कितने होते हैं तो चार होते हैं। इनको कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना कहा जाता है, कार्पोरा क्वाड्रिजेमिना कहते हैं। अगला पॉइंट है, आंतरिक कर्ण में कॉकलिया नाम की लंबी व सर्पिलाकार नलिका होती है। जो आंतरिक कर्ण है, अंदर वाला भाग है कान का, तीसरा भाग, देखो बाह्य कर्ण होता है, मध्य कर्ण होता है, आंतरिक कर्ण होता है। अगर कान के बारे में आपको जानना है तो मेरे चैनल में फुल वीडियो कान पर अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। तो आंतरिक कर्ण में कॉकलिया नाम की लंबी व सर्पिलाकार नलिका होती है या सर्पिल जैसी नलिका होती है जो ध्वनि तरंगों को ग्रहण करती है। फिर अगला पॉइंट है, मादा के अंडाशय में ग्रेफियन फॉलिकल्स होते हैं। जो मादा का अंडाशय है, जो ओवरी होती हैं, उनमें ग्राफियन फॉलिकल्स पाए जाते हैं और प्रत्येक फॉलिकल से एक अंडा निकलता है। प्रत्येक जो फॉलिकल है, हर एक फॉलिकल से एक अंडा निकलता है, एक एग निकलता है। और फिर अगला पॉइंट है, प्रोटोथीरिया के अतिरिक्त, यानी जो स्तनधारी है या mammalia वर्ग है, इसको तीन भागों में बांटा गया है। तो उनमें से जो प्रोटोथीरिया है, प्रोटोथीरिया के अतिरिक्त सभी स्तनधारी जरायुजी होते हैं। लेकिन जो प्रोटोथीरिया है जरायुजी नहीं होता है, इसके जो जंतु होते हैं वो अंडे देते हैं, जबकि अन्य जो हैं, अन्य सभी स्तनधारी जरायुजी का मतलब है कि बच्चों को जन्म देते हैं।
जरायुजी या वाइवापरस का मतलब बच्चों को जन्म देना, अंडयुजी यानी अंडे को जन्म देना या अंडे को देना। प्रोटोथीरिया को छोड़कर या इसके अतिरिक्त सभी स्तनधारी जरायुजी होते हैं या बच्चों को जन्म देते हैं, लेकिन प्रोटोथीरिया में अंडों को जन्म देते हैं। और भ्रूण गर्भनाल या प्लेसेंटा द्वारा गर्भाशय की दीवार से जुड़ा होता है। जो भ्रूण है, जो बच्चा होता है, शिशु होता है, जो पेट में होता है, वो गर्भनाल या प्लेसेंटा के द्वारा गर्भाशय की दीवार से जुड़ा रहता है। चलिए अब ये जानते हैं कि जो स्तनधारी वर्ग है या mammalia क्लास है, इसको कितने उपवर्गों में बांटा गया है। तो मैंने अभी बताया था कि इसको तीन उपवर्गों में बांटा गया है, प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया और यूथीरिया। तो मेन अंतर क्या है तीनों में, ये पहले जानते हैं। देखिए जो प्रोटोथीरिया है, इस वर्ग के जंतु अंडे देते हैं, अंडे। जो प्रोटोथीरिया है इस वर्ग के जंतु अंडे देते हैं, अर्थात इस वर्ग के जंतु सरीसृप और स्तनधारी के बीच की कड़ी हैं। भाई अंडे देते हैं, इसका मतलब सरीसृप और स्तनधारी के बीच की कड़ी हैं, या कह लीजिए कि रेप्टिलिया और mammalia के बीच की कड़ी को प्रदर्शित करते हैं प्रोटोथीरिया। और इसमें कौन कौन से जंतु आएंगे, तो जैसे एकिडिना है, बतख चोचा है जिसे प्लेटिपस कहा जाता है। एकिडिना और बतख चोचा ये क्या है, अंडे देने वाले स्तनधारी हैं। याद याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अंडे देने वाले स्तनधारी कहा जाता है इनको। और जो मेटाथीरिया है, इस वर्ग के जंतु अविकसित शिशुओं को जन्म देते हैं, विकसित शिशुओं को जन्म नहीं देते। मतलब अपरिपक्व अवस्था में बच्चों का जन्म होता है मेटाथीरिया में। जैसे कंगारू है तो अपरिपक्व बच्चा हुआ तो उसकी जो थैली होती है पेट में, वहां पर जाकर के वो परिपक्व होता है। कंगारू है, ऐसे ही ओपोसम है। ओपोसम क्या है, तो ये डाइडेल्फिस है जो अमेरिका में पाया जाता है। अब इसी तरह से जो यूथीरिया है, इस वर्ग के जंतु सर्वाधिक विकसित स्तनधारी होते हैं। मतलब इस वर्ग में शिशुओं का जन्म परिपक्व अवस्था में होता है, या कह लीजिए कि इसमें पूर्ण रूप से विकसित बच्चों का जन्म होता है। अब इसमें जैसे मनुष्य है, चमगादड़ है, गिलहरी है, कुत्ता है, गाय, व्हेल, बंदर, ये सब आ जाएंगे जितने आपके आसपास लगभग में होते हैं। तो ये तो अंतर मेन वाला मैंने बताया। चलिए अब इनको डिटेल से एक एक करके प्रोटोथीरिया, फिर मेटाथीरिया, फिर यूथीरिया को चित्र सहित इनके जंतुओं सहित समझ लेते हैं। तो सबसे पहले प्रोटोथीरिया या मोनोट्रीमाटा को समझ लेते हैं। प्रोटोथीरिया को मोनोट्रीमाटा भी कहा जाता है। तो इसके लक्षणों को देख लेते हैं। तो ये आद्य व रेप्टाइल के समान स्तनधारी हैं जो अंडे देते हैं और इनमें प्लेसेंटा नहीं पाया जाता है। मतलब अभी मैंने आपको बताया था कि ये रेप्टाइल या mammalia के बीच की कड़ी हैं, रेप्टाइल और mammalia के बीच की, या सरीसृप और स्तनधारी वर्ग के बीच की कड़ी होते हैं प्रोटोथीरिया के जंतु, और ये अंडे देते हैं, अंडे, और इनमें प्लेसेंटा भी नहीं पाया जाता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, स्तन ग्रंथियां तो होती हैं किंतु चुचूक नहीं होते हैं, यानी स्तन ग्रंथियां तो पाई जाती हैं लेकिन स्तनों में चुचूक नहीं पाए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, बाह्य कर्ण अनुपस्थित होते हैं। जो बाहरी कान होते हैं वह नहीं पाए जाते हैं और कॉक्लिया कम कुंडलित होती है। जैसे जो विकसित स्तनधारी हैं उनमें कॉक्लिया अधिक कुंडलित होती है, लेकिन इनमें कॉक्लिया कम कुंडलित होती है और बाह्य कर्ण इसमें नहीं पाया जाता है, या कहीं कर्ण पल्लव नहीं पाया जाता, जो कान होता है हमारा ये बाहरी वाला, ये नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है, कशेरुकों पर एपीफाइसिस अनुपस्थित होता है। जो कशेरुक हैं इनमें एपीफाइसिस या तो अनुपस्थित होगा या फिर अविकसित होता है और पार्श्विका में केवल एक सिर होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, मस्तिष्क में कार्पस कैलोसम भी अविकसित या अनुपस्थित होता है। जो मस्तिष्क है उसमें कार्पस कैलोसम या तो अविकसित होगा या फिर होगा ही नहीं। फिर अगला पॉइंट है, नर में वृषण उदर गुहा में स्थित होते हैं। जो नर है, नर में वृषण कहाँ पाए जाते हैं? उदर गुहा में पाए जाते हैं और अंडे बड़े पीतक युक्त तथा खोल युक्त होते हैं। इन जंतुओं के अंडे कैसे होते हैं? बड़े बड़े से होते हैं, पीतक युक्त यानी यौकी होते हैं और खोल युक्त यानी कवच उस पे चढ़ा रहता है, कवच। और एक तरह से देखा जाए तो मादा में योनि तथा गर्भाशय भी नहीं पाए जाते हैं। और मैंने आपको बताया कि रेप्टिलिया एवं स्तनधारियों के बीच की संयोजी कड़ी को प्रदर्शित करते हैं। जो प्रोटोथीरिया हैं तो ये क्या प्रदर्शित करते हैं? रेप्टिलिया और mammalia के बीच की संयोजी कड़ी को प्रदर्शित करते हैं। और इस वर्ग के अंतर्गत कौन-कौन से जंतु आते हैं अगर पूछा जाए तो एकिडिना है, डकबिल है या बतख चोचा है, ये सब आते हैं, प्लेटिपस जिसको कहा जाता है। जो टेकी ग्लासस है ये कांटेदार कीटभक्षी होता है। टेकी ग्लासस क्या है? कांटेदार कीटभक्षी है, तस्मानिया और ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। जो ऑर्निथोरिंकस है ये भी तस्मानिया व ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। प्रोटोथीरिया के अगर जंतुओं को देखा जाए तो पहला है एकिडिना, यह जंतु ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। ये जंतु थलीय, रात्रिचर तथा कीटभक्षी होते हैं, यानी थल पर पाए जाते हैं, रात्रि में निकलते हैं और कीटों का भक्षण करते हैं, कीटों को खाते हैं। शरीर पर नुकीले सूल पाए जाते हैं, कांटे पाए जाते हैं, पूरे शरीर पर सूल होते हैं या कांटे होते हैं। मुख में दांत नहीं पाए जाते हैं, इनमें मुख जो होता है मुख के अंदर दांत नहीं होते हैं। नेत्र जो होते हैं छोटे छोटे से आंखें इनमें पाई जाती हैं। कर्ण पल्लव भी नहीं पाए जाते हैं, जो बाहरी कान होते हैं जैसे हम लोगों के हैं, ये नहीं पाए जाते हैं। पूंछ छोटी सी होती है और बाकी जो लक्षण हैं वो प्रोटोथीरिया में जो लक्षण मैंने बताए थे उसी के जैसे होते हैं। अगर इसके बतख चोचा की बात करें या प्लेटिपस की बात करें तो शरीर कोमल समूर से ढका रहता है, कोमल फरों से ढका होता है। इसका जो प्रोथ होता है वो बतख की चोंच की तरह से निकला रहता है, चौड़ा सा चपटा सा होता है, इसीलिए इसको बतख चोचा कहा जाता है, क्योंकि जो प्रोथ है, आगे का भाग है मुख का प्रोथ, ये बतख की चोंच की तरह से निकला होता है, चौड़ा चपटा होता है। और जबड़ों में तीन श्रृंगी पाए जाते हैं, जो जबड़े होते हैं तीन श्रृंगी होते हैं, नेत्र छोटे होते हैं, कर्ण पल्लव नहीं होते हैं, टांगे छोटी एवं अंगुलियां जाल युक्त होती हैं, अंगुलियों में जाल पाए जाते हैं जो जल में तैरने में मदद करता है। चलिए अब मेटाथीरिया में समझ लेते हैं। तो मेटाथीरिया का पहला लक्षण है, ये प्रारंभिक प्रकार के स्तनधारी होते हैं और इनके शिशु अपरिपक्व अवस्था में पैदा होते हैं, परिपक्व नहीं होते, मैंने भी आपको शुरुआत में बताया भी था। और इनका शेष परिवर्धन मादा के उदर पर स्थित मार्सुपियम में पूर्ण होता है। जो मादा के पेट पर मार्सुपियम पाया जाता है उसमें पूर्ण होता है। जैसे मार्सुपियम क्या है आपको अगर समझ में ना आ रहा हो तो जैसे कंगारू होता के पेट में थैली होती है तो उसी में शेष परिवर्धन का होता है, बड़े होते हैं क्योंकि अपरिपक्व अवस्था में पैदा हो जाते हैं ना, इसलिए। फिर अगला पॉइंट है, इनकी स्तन ग्रंथियों में चुचुक पाए जाते हैं, निप्पल्स पाए जाते हैं। जो स्तन ग्रंथियां होती हैं उसमें चुचुक उपस्थित होते हैं और ये भी मार्सुपियम के अंदर ही स्थित होते हैं, मार्सुपियम में ही चुचुक पाए जाते हैं। फिर अगला पॉइंट है, कार्पस कैलोसम कम विकसित या अनुपस्थित होता है, कम विकसित होता है या फिर कभी-कभी नहीं भी पाया जाता है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, दांत जीवन में एक बार निकलते हैं, अर्थात एक बार दंती होते हैं। भाई अगर एक बार निकलेंगे तो एक बार दंती होंगे। विषम दंती मैंने बताया था जब अलग-अलग प्रकार के दांत हो, जब दुई बार दंती के बाद दो बार निकले तो दुई बार दंती होता है। फिर अगला पॉइंट है, इनकी श्रोणि मेखला में एपीप्यूबिक या मार्सुपियल अस्थि पाई जाती है। जो श्रोणि मेखला है, जो पेल्विक ग्रिडल होती है, उसमें एपीप्यूबिक या मार्सुपियल अस्थि होती है। अगला, गर्भाशय तथा योनि दोनों युग्मित संरचनाएं होती हैं, यानी दोनों जुड़ी हुई संरचनाएं होती हैं एक दूसरे से। जो गर्भाशय है यानी जो यूट्रस है और जो योनि यानी वेजिना होती है, ये डाइडिप्लिक होती है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, इनमें यॉक सैक प्लेसेंटा पाया जाता है। यॉक सैक प्लेसेंटा उपस्थित होता है या अपरा पाया जाता है। तो मेटाथीरिया के अंतर्गत कंगारू है जिसे माइक्रोपस कहा जाता है, जो केवल ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। और दूसरा जंतु है ओपोसम या डाइडेल्फिस अमेरिका में पाया जाता है। तो ऐसे ही कई सारे जंतु हैं जो मेटाथीरिया में इन लक्षणों वाले पाए जाते हैं। अगर मेटाथीरिया के जंतुओं को देखा जाए तो इसमें कंगारू या माइक्रोपस है। कंगारू केवल ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है और इसकी पिछली टांगें अधिक लंबी होती हैं, शक्तिशाली होती हैं, जिनकी सहायता से यह लंबी लंबी छलांग लगाकर दौड़ता है। और अगली टांगे छोटी होती हैं, पिछली टांगे लंबी, अगली टांगे छोटी होती हैं, जिन्हें चलने में प्रयोग नहीं किया जाता है। और ये जरायुजी होते हैं, यानी बच्चों को जन्म देते हैं, किंतु ये असहाय शिशुओं को जन्म देते हैं, यानी अविकसित शिशुओं को जन्म देते हैं और पूर्ण रूप से विकसित नहीं होता है, इसे ही असहाय शिशु कहा जाता है या अविकसित जंतु कहा जाता है। और मादा के उदर पर एक शिशुधानी या मार्सुपियम होता है। जो मादा का पेट होता है उसमें एक शिशुधानी होती है, एक थैली होती है जिसे मार्सुपियम कहा जाता है। और उसी के अंदर स्तन होते हैं या चुचूक लगे होते हैं, जिसमें असुरक्षित जो शिशु पैदा हुआ है, जो असहाय शिशु पैदा हुआ है, उसी के अंदर घुस जाता है, बैठता है और धीरे धीरे करके वो बड़ा होता है, विकसित होता है और दुग्धपान करता रहता है। बाह्य कण अनुपस्थित होते हैं, यानी बाह्य कण जो पिन्ना होते हैं वो नहीं पाए जाते हैं। कपाल गुहा छोटी होती है और यॉक सैक प्लेसेंटा होता है या पाया जाता है। फिर अगला है यूथीरिया। तो यूथीरिया का पहला लक्षण है भ्रूण मादा के गर्भाशय में वास्तविक प्लेसेंटा एलेंटाइन प्लेसेंटा द्वारा पोषण प्राप्त करता है, यानी इनमें वास्तविक प्लेसेंटा पाई जाती है, डेवलप्ड प्लेसेंटा पाई जाती है और उसी के द्वारा भ्रूण पोषण प्राप्त करता है। शिशु का जन्म परिपक्व अवस्था में होता है, जब वो मेच्योर हो जाते हैं, परिपक्व हो जाते हैं, तब उनका जन्म होता है। अगला है मार्सुपियम तथा एपीप्यूबिक अस्थि अनुपस्थित होती है। जो मार्सुपियम है या एपीप्यूबिक अस्थि है ये नहीं पाई जाती है, क्योंकि अब तो अंदर से ही वो बच्चे विकसित होकर के थोड़ा सा आ रहे हैं, इसलिए बाहर उनके पोषण की आवश्यकता नहीं होती है। फिर अगला पॉइंट है स्तन ग्रंथियां सुविकसित तथा चुचूक युक्त होती हैं। जो स्तन ग्रंथियां हैं वो पूर्ण रूप से विकसित होती हैं और उनमें चुचूक भी पाया जाता है। फिर अगला पॉइंट है कार्पस कैलोसम सुविकसित होता है। जो कार्पस कैलोसम है पूर्ण रूप से विकसित होता है। अवस्कर या क्लोएका का अभाव होता है, गुदा उपस्थित होती है, इनमें गुदा पाई जाती है। और गर्भाशय एवं योनि केवल एक एक होते हैं, गर्भाशय और योनि एक एक पाए जाते हैं। और आपको बता दें कि इसके अंतर्गत चूहा है, मैन है यानी आदमी है, व्हेल है, डॉल्फिन है, बंदर है, चाहे वो चिंपैंजी हो, ये सब जंतु इसके अंतर्गत आते हैं। अब यूथीरिया के अगर जंतुओं को देखा जाए तो इसमें है पहला चमगादड़ या बैट, तो यह रात्र में उड़ने वाला और पक्षी की तरह से दिखाई देने वाला समतापी standhari jantu होता है। इसमें जो आगे के पैर होते हैं वो पंख में बदल जाते हैं और उड़ने में सहायता करते हैं। और इसमें चार अंगुलियां होती हैं, वो भी लंबी लंबी सी होती हैं। त्वचा की झिल्ली जो पेजिटियम है गर्दन में दोनों पादों के बीच फैली रहती है और चमगादड़ की अस्थियां हल्की होती हैं, हड्डियां हल्की होती हैं। पिछले टांगों पर पंजेदार अंगुलियां होती हैं जिनसे ये तार व पेड़ों की शाखाओं पर लटकते हैं। पहली और दूसरी अंगुली नखरयुक्त होती है जिसमें नाखून पाए जाते हैं। पूंछ छोटी होती है, स्तन और चुचुक पाए जाते हैं। शरीर पर भूरे बाल होते हैं। मादा बच्चों को जन्म देती है। यह फल तथा कीटों का आहार लेते हैं। अमेरिका में पाया जाने वाला बम्पायर चमगादड़ जंतुओं का खून चूसता है। जो अमेरिका में बम्पायर चमगादड़ पाया जाता है वो जंतुओं का खून चूसता है। फिर इसी में अगला जंतु है गिलहरी, तो यह पेड़ों पर निवास करने वाला काफी फुर्तीला standhari jantu है और शरीर सुदृढ़ तथा महीन बालों के फर से ढका रहता है। पीठ पर लंबाई में तीन सफेद व तीन स्लेटी रंग की धारियां पाई जाती हैं। पूंछ शरीर से लंबी होती है, झाड़ी नुमा होती है, जो कूदने के समय संतुलन बनाने में सहायता करती है और ये फलों वगैरह का सेवन करता है। इन सभी जंतुओं में से जो इंपॉर्टेंट जंतु है उनका डिटेल नेक्स्ट video में लेकर के आएंगे। आशा है आप सभी लोगों को पूरा वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।